भगवान राम को अर्पित करने के लिए वडोदरा से लाई जाएगी 108 फीट लंबी अगर बत्ती। भगवान राम को खास बनाने के लिए कुझरात के वडोदरा में अगर बत्ती बनाई जा रही है। इस अगर बत्ती की हाइट 108 फीट लंबी होगी। अगर बत्ती बनने के बाद इसे आयोध्या भीजा जाएगा। खेट में लोही के 10 से अधिक ट्राइपॉट स्टैंग लगाए गए और उसके उपर अगर बत्ती बनाई जा रही है। जो अगर बत्ती है पांच तत्वों में से बनाई हुई है। 108 फीट इसकी लंबाई है, 3.5 फीट बनाई है। यह अगर बत्ती मानो है या तो 108 फीट यगना मानो है पराबर है। क्योंके जितने यगने की अंदर जो सामगरी यूज की जाती है, उस सारी सामगरी इसमें हीूज क्या है। यह अगर बत्ती भव्यो सुभाय यात्रा के साथ आयोधिया ले जाएंगे। हुआ प्रभूसरी राम को अर्पित करके उसको परजिलित रहेंगे। यह कंट्यूनिश्ट डेड़ महिना तक परजिलित रहेंगे। अभी अजारों साल के बाद में राम जन्मु भूमी के अंदर प्रभूसरी राम का मंदीर बनाए। प्रभूसरी राम की प्रानपतिष्टा होने वाली है। इसकी लिए पुरे भारत देश की अंदर से सभी राम भगतों ने कुछ न कुछ चीज उदर भेजा है। तो इसको ध्यान में रखके जो वड़ोद्रा संसकारी नगरी है। तो यहां से भी और गुजरात से कुछ अयोध्या जाना चाहिए। इसलिए हमने ये 108 अगर्वत्ति बनाया है। और योध्या बेजे दियो उसको। अभी इस अगर्वत्ति की अंदर 101 किलो गाय का घीर गाय का घीक यूज किया है। 306 किलो खोपरा का सीन यूज किया है। 306 किलो गूगल यूज किया है। 306 किलो इसकी अंदर पुरी जो गुलाब ये सब मिला के सामगरी है। 425 किलो इसकी अंदर हमन सामगरी यूज किया गया है। और 1445 किलो जो गीर गाय का गोबर होता है उसका पाउडर यूज किया है यह सारी चीज मिला के इसका 3,500 किलो वजन है अब यह अगर बत्ती बनाने में तो कम से कम 5,500,000 रुपय की लागत लगा हुआ है और जो भी रहाँ भक्तों ने सायोग किया है उसके बाद में यह अगर बत्ती क्यूंके हमने बारिस पहले इसका काम्चाल हो किया था 6 महीना लगा है क्योंके बारिस का टेम आने से अगर बत्ती पुरे बारिस की अंधर रखना हमारे लिए बहुत बड़ी मुश्किल थी मगर भगवान राम की कुर्पा हुई है इसको आमने ओटरपूप कर दिया था तो अगर्वत्ति पो कोई नुकसान बारिष में नहीं हुआ है अभी खोल दिया गया है इसका काम अभी होना होने पर है और यह अगर्वत्ति के अंदर जो भी मत्रल यूज किया है किसी ने किसी राम भक्त ने दिया है और उसके अंदर जितनी भी सामान जो कम पड़ता था वो में खुद खरीदा है और अगर्वुति क्योंकि यह भगवन राम की कुर्पा होती है जब यह काम होता है बाकी तो नहीं होता है में तो खाली इस में अयोध्या में बन रहे भवे राम मंदिर क की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है इस खुश्खबरी को लेकर कड़ोरो राम भक्तों में गजब का उत्सा देखने को मिल रहा है ऐसे ही एक उत्साही राम भक्त है 62 साल के नेमाराम प्रजापती जो एहमदाबाद से रामरत साइकल पर सवार होकर अयोध्या जा रहे है आपको बताते चले कि नेमाराम अयोध्या में राम मंदिर की मांग को लेकर बीते 20 सालों से साइकल पर नंगे पैर भ्रमन कर रहे हैं एहमदाबाद तो अयोध्या के इस यात्रा में नेमाराम जैपूर से गुजरे तो मुख्य मंद्री आवाज भी पहुँचे है हाला कि से इसके बाद नेमाराम ने भजनलाल शर्मा और उनकी सरकार को सुशाषन का अशिरवाद देते हुई साइकल के पैरल को बढ़ा दिया जिसे उन्होंने राम रत नाम दिया है